आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे क्या आपने किसी भी एप्लीकेशन से शॉपिंग किया है और उसे आप रिटर्न या एक्सचेंज करना चाहते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने यहाँ पर शॉपिंग किया है fancode से, या आपने फ्लिपकार्ट से, अमेजोन से, कहीं से भी किया होगा, तो उसे रिटर्न कैसे करते हैं। तो यहाँ पर हम आपको एक प्रोसेस बताते हैं, उसी तरीके से आप किसी भी order ko return या एक्सचेंज कर सकते हैं। क्योंकि मैंने अभी-अभी कुछ दो या तीन दिन पहले मैंने फ्लिपकार्ट का order return करके आपको दिखाया था कि कैसे आपको रिटर्न करना है। और अब हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप, आप fancode एप्लीकेशन से शॉपिंग किए हैं और आपका प्रोडक्ट आपके पास आ गया है तो उसे रिटर्न कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको fancode एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे आप इसे ओपन करेंगे, आपका जो fancode एप्लीकेशन होगा इस तरीके से आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको दिखाई देगा शॉप और आपको फिर शॉप के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस शॉप पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा। वेट करने के बाद यहाँ पर दिखाई देगा आपको थ्री डॉट और आपको फिर थ्री डॉट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज आएगा। पेज आने के बाद यहाँ पर दिखाई देगा आपको my order और आपको फिर my order पर क्लिक करना है। जैसे आप order पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपके सामने order आपकी डिटेल्स हिस्ट्री निकल कर आ जाएगी कि आपने क्या-क्या यहाँ से order किया हुआ है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, अब आपको करना क्या है कि आपको अपना order चूज करना है कि आप किस order को आप वापस करना चाहते हैं, यानी कि रिटर्न या एक्सचेंज करना चाहते हैं। तो हम थोड़ा सा नीचे आते हैं, लर्न मोर पर क्लिक करेंगे। तो जैसा कि देख सकते हैं हमारा ये प्रोडक्ट है, हमें जिसे रिटर्न या एक्सचेंज करना है। तो आपको अपने प्रोडक्ट पर क्लिक करना है। प्रोडक्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आ जाएगा रिटर्न का ऑप्शन। फिर आपको यहाँ पर रिटर्न पर क्लिक करना है। लेकिन आपको यहाँ पर एक बार देखना होगा कि यह विंडो कब तक आपका ओपन रहेगा रिटर्न करने का, यानी कि यह रिटर्न का बटन आपको कब तक मिलेगा। तो यहाँ पर बताया जाएगा ये हमें उनतीस मई तक मिलेगा, यानी कि यह उनतीस मई तक हम इसे रिटर्न कर पाएंगे। तो यहाँ पर मिलेगा रिटर्न और आपको फिर रिटर्न के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा fancode शॉप और आपको इस पर क्लिक करके आपको अपना fancode शॉप ही चूज कर लेना है। ईमेल आईडी, यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी डाल देना है, जो भी आपका ईमेल आईडी हो। और उसके बाद यहाँ पर मिलेगा fancode shop order number, तो यहाँ पर आपको अपना order नंबर डालना होगा। order नंबर कैसे डालते हैं, तो यहाँ से आ जाइएगा बैक। आपका ये order है तो इस order का जो यहाँ पर order आईडी नंबर है ये है, तो आपको इस आईडी नंबर को कॉपी कर लेना है। यहाँ से कॉपी करते हैं, उसके बाद रिटर्न, जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी डाल देना है। सबसे पहले तो हम यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डाल देते हैं। यहाँ पर आपको अपना order नंबर एंटर करना है, तो यहाँ पर हम अपना order नंबर एंटर कर देते हैं।
उसके बाद मिलेगा सेलेक्ट योर इशू, यानी कि आपका क्या इशू है, तो यहाँ पर आपको अपना इशू चूज़ करना है कि आपको क्या इशू है, कैसे, क्यों आप इसे रिटर्न करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको अपना जो इशू हो वो आपको यहाँ पर चूज़ कर लेना है। तो जैसा कि हम यहाँ पर अपना यहाँ पर इशू चूज़ कर लेते हैं, I have an issue with payment का, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको दिखाई देगा डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ लिखना होगा, जो भी आपको लिखना है तो वो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा कि, कि आपको क्या प्रॉब्लम है, क्यों आप इसे वापस कर रहे हैं। आप अपना डिस्क्रिप्शन डाल देंगे। उसके बाद अगर आप कोई फाइल अटैच करना चाहते हैं अपने उस फाइल का फोटो वोटो, तो यहाँ पर क्लिक करके डाल देंगे और उसके बाद नीचे मिलेगा सबमिट और आपको फिर सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे आप इस सबमिट पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। यहाँ पर दिखाई देगा your request was successfully submit, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने order ko return कर सकते हैं, यानी कि उसे आप वापस कर सकते हैं, कोई भी परेशानी नहीं मिलेगी। और कम से कम दो या तीन दिन का समय लगेगा, आपके पास fancode का डिलीवरी बॉय आएगा और आपका प्रोडक्ट लेकर जाएगा और आपने जहां से भी पैसे दिए होंगे आपको पैसा वो देकर जाएगा, या आपने यूपीआई से दिया है तो आपका वहां पर वापस आ जाएगा। अगर आपने ड्रीम इलेवन के कॉइन से दिया होगा तो वहां पर आपके कॉइन्स वापस आ जाएंगे। तो इस तरीके से आपने प्रोडक्ट को return के लिए डाल सकते हैं fancode शॉप के अंदर। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो अब आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।